है ब्रीवन मैं मैं पांड़े आपनों का बनी यूटूब चैनल के सी आई टैले स्पेस्लिस्ट में एक बार फिट से हर्दिक शौगत और अफिनन्दन करता हूं मैं आसा करता हूं कि आप लोग सोस्त होंगे जैसा कि आप लोग को मालूम हमारे द्वारा आप लोग को इस चै वीडियो जो थी वो होम मैनू के अंतरगत जो रिवन्स में कम्पलीट टैप साते उनके बारे में मैंने डीपली आप लोग को बताया हुआ है जिसने भी मेरी लास्ट वीडियो ना देखी हो जा करके मारे चैनल पर जरूर देख लेंगे गाइस मैं आज आप लोग को उसके पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें शेर करें अपने फ्रेंड्स के पास जिससे उन्हें भी फ्री क्लास राप्त हो सकें तो चलिए चलते हैं देखते हैं लैप्स हैं जैसे पीजस टैब है टेबल स्टैब हैं इस सबके बारे में आज मैं आपनों को डिपली बताऊंगा तो सबसे पहले हम देख लेते हैं पेजस्टैब में तीन आप्शन आपको मिल रहा है है कवर पेज ब्लैंक पेज और ब्रेक पम से गय्क्स जैसे हम कोई भी डॉक्यूमेंट कर रहा है वो इसको यूज कर सकते हैं या पिर हम इसको देख करके डिजाइन भी कर सकते हैं अलक से हम यहां से कोई वी इंग्जांपल ले लेते हैं जिसा कि आप देख पा रहे हैं यहां से हमने यह सेंपल ले लिया आप देखें कुछ words भी mention किये गए हैं जैसे अपने document का title देना यहां username, company का name, address यह सारा कुछ हम इसमें provide कर सकते हैं अपने cover page पर तो cover page का design अगर हम change करना चाहते हैं directly हम इसे select करेंगे और select करते ही आपके सामने format आजाएगा और इस format पर हम जायते हैं तो आप देखें directly हम यहां से color वगेरा change कर सकते हैं जो हमें अवसिता है यह दि हम चाहते हैं कि इसका color हम अलग-अलग से change करें तो उसके लिए हमें यहां से हम directly fill provide कर सकते हैं यहां से अगर हम सेप style करते हैं तो इसके दवारा हमारा color तथा characters जो इसमें हम fonts यूज करेंगे वह font भी change हो जाएगा आप देखें इस तरह से कोई भी effective style यहां से provide कर सकते हैं जो आपको वेस्ट लग रहा हो उससे आप यहां से चुन सकते हैं जस नीचे वाले को भी हम इसी तरीके से change करना चाते हैं तो यहां से हम change कर सकते हैं कोई जरूरी नहीं हम यहीं से change करें हमारे पास यहां से हम fill color का भी इस्तमाल कर सकते हैं यहां से हम gradient ले सकते हैं हम text ले सकते हैं जो भी चाहते हैं उस type का effect हम provide कर सकते हैं तो cover page जिस तरह से आपका matter ह जिस तरह का आपका document हो उसके एसाप से आप यहां से cover page को design कर लेते हैं तो हम यहां से कोई भी ऐसा ही color ले लेते हैं जिसमें more gradient में चले जाएंगे और more gradient से आप यहां आ करके color को change करेंगे कोई भी color आप ले लेते हैं जैसे हमने ग्रीन कलर सेड ले लिया आप देखें एक फॉर्मेट आ गया तो हम यहां से इसको एपलाई करके बाहर आ जाते हैं इसे सेलेक्टाल करके फिर यहां से हम जा करके गुरूप कर देते हैं गुरूप कर लेने से क्या होता है कि इसमें कोई भी डिस्टर्वेंस नहीं होता है और इस तरह से आप देख पार है हमने डिजाइन क्रिएट कर लिया कलर दे करके और यहां टाइटल पर जा करके यहां मेंसन कर सकते हैं जो भी हमारा टाइटल है अलपर चले कर यहां पर हमने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डाल दिया जैसे हम वर्ड डॉक्यमेंट क्रि लेगे इसका साइस और इंक्रीज करना चाहें तो ड्रेक्ली इंक्रीज कर सकते हैं आपके पास ऑप्षण आप यहां से डारेक्ली इंक्रीज कर सकते है style को यहां देए कोज़के HUrys font गरो फॉंट कर लिंगे तो फॉंट आपका ग्रो फॉंट कर जाएगा इसमें हम style सेट वगर प्र वाइड करना चाहिए तर जो भी Southern देना चाहिए हम सेड से हम यहां से लिदा सेट प्रवाइड करक्टे ऐसे happy अपनी नेम हमने डाल दिया किरती कंप्यूटर हमने दिया इसको भी हम थोड़ा सा ग्रोव करना चाते हैं फोन्ट को थोड़ा सा ग्रोव कर लिए जिस तरह से हम अप्लाई करना चाते हैं उस तरह से आप्लाई कर सकते हैं यहां से हम इसमें कोई कलर प्रोवाइड करना चाहते हैं या स्टाइल ही देना चाहते हैं तो हम यहां से स्टाइल प्रोवाइड कर दिया इसी तरीके से हम एंडर्स डाल देते हैं यूद्या उत्तर प्रदेश हमने डाल दिया और हम इसको भी थोड़ा सा ग्रो कर लेते हैं यहां से जा करके हम यहां इसको कोई भी स्टाइल यहां से दे देते हैं इस तरह से लिए आप देख पा रहा हैं यह थोड़ा सामने यहां बहुत ज्याद़ डिजाइन कुछ नहीं आधा हम्ने एक सिंपल डिया जितने भी आपको यहां पर प्लेसके मईल रहे हैं चाहे वो अपका thar की सब्सक्रूबढ अंधेकवाइब कर सकते जिस तरह आधा करना चालतें आपके पास व कामेट मैट्व है यहां से जाकर करके कि शब्सक्परण मेंकड घ् kitty्काơn को other यह वह इंसरेट में पिक्शर बताएंगे, पिक्शर के साथ हम आपको इसको एक-एक पॉइंट इसके हम आप डिस्क्राइब करेंगे आपसे, तो इस तरह से हमें कबर पेज डिजाइन कर सकते हैं, इसे हम अगर हम चाहते हैं कि जो कबर पेज हम, मोर कबर पेज चाहिए, पर चले जाएंगे, यहां से आपको ऑनलाइन कंटेंट्स मिल जाएंगे, अगर हम इस कबर पेज को रिमूब करना चाहते हैं, तो हम रिमूब कर सकते हैं, यदि हमने कोई भी नई डिजाइन कर रखी है, पेजस में कुछ नया हमने कर रखा है, तो उसको हम यहां से से सेले अप्षेंज कर रहा है, जो यहां से आपका कवर पीज में, जो सारे काउड टेंपलेट्स में से आप कुछ भी ले सकते हैं, जिखिएंगे जो चेंजेस हमने किया था, यहां पर हमारा वो कवर डिजाइन का फॉर्मेट आ गया है, जो हमने सेलेक्शन लिया था, वो हमारा यहां चाहें तो रिमूब कपर पेज करेंगे तो यह आपका अब देखें यहां जिसे इने किर्थी गम्रेट अंस्टिट्यूट लिख दिया हम अभी पेज है इमारे पास और हमें एक नया पेज और चाहिए ब्लैंक पेज चाहिए तो हम यहां से ब्लैंक पेज पर क्लिक कर निए ब्लैंक पेज आजाएगा देखें काम फिस ब्रेक आंग पर हैं और पेज करना चाहते हैं यहांसे इस प्रेक करेंगे और हमारे नंबर भी पेजिशन आउसकता हूँ यह page break option आपको आगे भी मिलेगा layout के अंतरगर जिसमें हम आपको इसको deeply बताएंगे तो इस तरह से आपका pages step complete हुआ next हम देखते है table step तो tables, tables में आप देखे एक triangle हो कर रहा है यहां हम click करेंगे तो एक list आजाएगी जिसमें insert table करके heading है और आपके यहां नीचे कुछ boxes दिक रहा है, boxes में जो right side के boxes है यह आपके column को define करते है और यह bottom side में जो दिक रहा है तो जो हमारी आवस्ता है जितने row columns के साथ हम table design करना चाते हैं हम एक वने ड्राइग करना होगा और इस सब्सक्राइब दकर सकते हैं जब हम टेबल को प्रिजेंट करेंगे तो आप देखेंगे'deign आ गया हम design को भारेहाँ से करें को देख लेते हैं यहाँ पर कोई भी style सबसे पहले हम देखेंगे table की style हमने माल लेते हैं कोई भी style प्रवाइड कर दिया और यहां जो यह table style option है इसमें एंडर रो को यहां से हटाथे हैं तो आप देखेंगे जो यह डार्क एडर रो जो डार्क है यहां से हट जाए अगर कोई भी रो डार्क नहीं होगा सब एक ही तरीके से बेंडेट फॉर्मेट में दिख रहे हैं बेंडेट को अगर हमटा देंगे तो सब सिंपल दिखने लगेंगे तो बेंडेट रोज होने के नाते एक आपको लाइट ब्लू और एक वाइट इस तरह से सो कर गा है अगर हम हेडर रो कर लेते हैं और हम इसमें टोटल रो को एड़ करना चाहते हैं प्लिक करेंगे तो एक टोटल रो एड़ हो जाएगा यह उपर के यह हेडर हो गया यह सिंपल रो हो गया और नीचे का देके डबल लाइन दे करके यहां इसको total row बना दिया गया है, तो इस तरह से हम total row present कर सकते हैं, total row हटा दिया हमने, हम first column और last column को भी define कर सकते हैं, यह दि हमने column की formatting ले रखी हो, जैसे अभी तक हमने header row में अलग format दे रखा है, आप देखें यहां पर हमारे पास कई सारी option है, यह हम column का format ले ले ल अगर हम last column को भी इसी effect में चाहते हैं, तो इसी effect में आपका last column भी आ जाएगा, हम यहां से इसको अटा देते हैं, column को भी हम bandit करना चाहते हैं, bandit column करना चाहते हैं, तो यहां से bandit column करेंगे, तो आप देखें, एक column dark है और light है, इस तरह से आपको columns मिल जाएगे, जो हमने style दे रखा है, उसी के format में हमको यह sow कर रहा है, हम इस तरह से first column लेंगे आपर, तो first column add हो जाएगा, last column लेंगे, तो last column add हो जाएगा, इस तरह से formatting के साथ header बन जाता है वो, और यहां से bandit करेंगे, तो bandit column so करने लगेंगे, वो style हम यहां से direct change करना चाहते हैं, तो कोई भी style ह हम यहां से direct ले सकते हैं, अगर हम setting अपने recording भरना चाहते हैं, जैसे हमने इसको select कर लिया, यहां से table selection हो गया total, और यहां से हम setting को कई जड़े से डाल सकते हैं, बट जो ऑप्शन है, उसके recording में आपनों को बता रहा हूँ, यहां से हम setting भरना चाहते हैं, तो कोई भी setting हम directly ड सका selection ले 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 और यहां से border style हम provide करना चाहते हैं, तो border style हम यहां से show कर सकते हैं, आप देखें, तो यह point बन किया जाएगा, और इस पर हम प्लिक करेंगे, तो यह border बनता चला जाएगा, चुकि पहले से हम apply कर चुके हैं, तो यह border painter है, जिसके द्वारा आप देख पा रहे और यहां से चले जाएं border पर, और borders का style हमने दे रखा है, वह हम all border कर देंगे, तो सारे borders एक ही format में लग जाएंगे, जैसा कि हमने यहां पर apply किया है, जो setting provide किया, और border को हम color देना चाहते हैं, और यहां से चले जाएं, pen color पर जाएंगे, और कोई भी border color हम यहां से provide कर इसी तरीके से layout है आपका, layout में आप देखें सबसे first selection, selection में हम एक-एक select कर सकते हैं, जैसे cell select करना है, अभी हम selection को बाहर कर देते हैं, और cursor हम आ रख लेते हैं, जो insertion point है, यहां हम जाते हैं, cell को select करना है, एक single cell selection हो जाएगा, अगर हम चाहते हैं कि मेरा selection जिसमें मारा active column है या active cell है, वो पूरा column select हो जाए, तो column selection हो जाएगा, हम कहीं एक single click कर लेते हैं, आ रहा जाते हैं, और हम जिस cell में अपने cursor को रखे हुए हैं, उस row को selection देना चाहते हैं, तो यहां से row selection दे दी हमने, इस तरह से और चाहते हैं, पूरा table select हो जाए, तो just पूरा table selection हो जाता है, यह सारा काम आप shortcut के माद्यम से भी कर सकते हैं, जैसे हम यहां alt press कर दें, आप देखें, layout के लिए, आपका यहां J और L highlight हो गया है, और JL करते ही आपका, आप देखें, selection के लिए किया जाएगा, के में एक एक करके, इस तरह से हम shortcuts के माद्यम से, हम smart तरीके से भी use कर सकते है अपने word के options को, तो हम ऐसे mouse के माद्यम से ही कर ले रहे हैं, यहां से gridlines आपकी show हो रहे हैं, जो border हम देते हैं, उसके पहले gridlines होती है, यहां से हम hide show करने का काम कर सकते हैं, जो हम ने border देखा है, अगर हम hide भी करेंगे, तो gridlines नहीं दीखेंगी, विकॉज जो आपका border है, उस content या पकोई paragraph लिखा है, उसके बीच में add करना चाहते हैं, तो हम आसानी से add कर सकते हैं, जैसे हमने यहां लिख लिया, हमने एक paragraph प्रेजेंट कर लिया, और इस table को हम यहां से add करना चाहते हैं, table को जैसे मुठा के बीच में रख रहे हैं, यह बीच में आ गया, आप देखे आपके table का size बड़ा है, तो हम यहां से क्या कर लेते हैं, fit to content कर लेते हैं, इसको छोटा कर लेते हैं, अपने table को, जैसे देखें, आप पीच में center में यह दिक रहा है, इसको properties में जाते हैं, अगर हम left में चाहते हैं, तो left में हम ले जा सकते हैं, left में आ गया, इसी तरीके से हम इसको चाहते हैं, right में ले जाना, तो right में आ जाएगा, जिस जगे पर होगा, उसके left, right, center आप इसको कर सकते हैं, अगर हम formatting जो हमने दे रखा, जो हम positioning करा रहे हैं, वो हम run कर देंगे, तो वहां से पूरा area उसका खाली होगी, आप पूरे हम अपने table को fit to window भी कर सकते हैं इस तरह से हम around करना चाहते हैं, तो आप देखेंगे, जो setting चारो तरफ से आपके text दिख रहा है, because यह right में है, तो right side आपका blank होगा, चुकि यह आपका margin area है, तो इस तरह से setup हो जाता है, बतलब अपने table को हम कहीं भी adjust कर सकते हैं, आप देखें, table properties में जा करके, हम row, column, इस इस तरह से हर एक का management कर सकते हैं, हम पूरे table के साथ एकाम कर रहे हैं, तो आप एक एक करके check कर लिजेगा, यहां देखें, draw table, draw table करने का मतलब है, अगर हम कहीं भी table design करना चाहते हैं, just हम click करके draw कर सकते हैं table को, हमें इसमे line बनाना है, तो हम just kitchen के column बन गया, इस तरह से हम column create कर सकते हैं, चुकि हमने format दे रख रहा है, fit to content, तो इसलिए content formal जब जो table का, मतलब जो table का सबसे छोटा format होता है, small style में table आपका आजाता है, content के according fill हो जाता है, content किसमें मैंने कोई दे नहीं रखा है, इसलिए जितना cursor का एक criteria होता है, एक character का जो space होता है, उतने में आपका table adjust हो गया है, अभी हम यहां से जाएं, इसको fit to window कर दें, तो पूरे window में fit हो जाएगा, फैल जाएगा, जितना इसका आपका ruler का margin area है, जो आपकी pace की margin दी गई है, उसके according आपका पूरे window में यह add हो जाएगा, चुकि रैपिंग जो है, वो आपके ruler तक का है, इस तरह से अगर आप देखें, कोई भी option अभी आपको सो नहीं कर रहा है, जब cursor table में होगा, तभी table related option आपका table के tools highlight होते हैं, अब हम क्या करते हैं, इसको फिर से fit to window कर लेते हैं, और आप देखेंगे, हम eraser भी कर लिए, हमें delete करना है कुछ, row column या जो भी हमें delete करना है, वो हम delete कर सकते, जैस से हम एक row को अब above में insert करना चाते हैं, just click करेंगे, आप देखें, cursor यहाँ था, और above में row insert हो करके आगया, हम below करना चाते हैं, विलो में एक आगया, इस तरह से हम एक row कॉलम इस तरह से इंसर्ट कर सकते हैं, लेफ्ट में कॉलम ले लिया, राइट में कॉलम ले लिया, इस तरह से अपना जो पहले से बना हुआ टेबल, मैं हम एडिट करके row and columns को अड्ड कर सकते हैं, हम ने सेलेक्ट कर लिए हम मर्ज कर देंगे तो यह एक में हो जाएगा उपस में और इसे फिर हम स्प्लित मतलब बातना हम बाटना चाहते हैं तो तीन रो में बाटना था ओके करेंगे फिर उसी फॉर्मिट में चेंज हो जाएगा इस-तरह से हम करना चाहते हैं तो हम आसानी से कर सकते हैं आप देखें हमने एक पूरा एक रो सेलेट कर लिया और हम अपने टेबल को यहीं से स्प्लिट कर देना चाहते हैं टेबल दो भाग में बढ़ जाता है इस तरह से आप टेबल को बांच सकते हैं फिर अगला ओप्शन है आपका फिट्टू आप भी बने बता है फिट्टू कंटेंट करेंगे तो जो सबसे चोटी स्टाइल होगी चुकि ब्लैंक टेबल है तो उतने में वो अट्जस्स हो रहा है अगर मैंने कुछ मैंटर दे रखा होता तो मैंटर के एकॉर्डिंग मों स् पोमेटली सारे कॉलम एक ही साइज में सेट हो राती है क्यों कि यहां पर फिक्ष्ट कॉलम विट्ट जो अप्शन है यह उपशन है यह अभी आपको मैं बताऊंगा आगी भी दिखाऊंगा इसका ऑटोमेटिक यह सैट होता है यहां से हम हइट को जैसे रोपा सेलेक्शन ह प्रक्रेट रहे हैं यहां से सथके कैम कैम कब्लें कि इस बढ़ाना चाहते तो इस तरह से रोग विड़ा ले है तो यहां हम क्या करते हैं बडाबर भाग में इसको distribute नोज को बडाबर बडाब भाग में बांट देतें को चूपकि total height हे हो गयी है तो इसी के according है बरबर सबकी सारे rows की height बडाबर कर देगा आप देख रहे हैं 3 और वह आपकी बडाबर हो गयी इसी तरीके से हम हम चाहते हैं कि सारे कॉलम्स की जो विट है वो अटमेटिक सेट अप हो जाए तो विट भी यहां से डेस्टिविट हो जाएगी इस तरह से अपने लिखा अब देखें यह आपका जो एलाइनमेंट है सेल के अंदर हम करना चाहते हैं जैसे मैंने केस या लिख दिया अगर हम खेंटाप सेंटर करना चाहते इना है टौप सेंटर तौप राइट हो जाएगा मीढिल सेंटर करना चाहते हैं इसको हम इसको set कर सकते हैं default हम top left में कर दिये हम text का तो इस तरह से direction को change कर सकते हैं। cell में आप देखे हैं एकदम टॉप और left column पर setup एसका हम इसकी margin को set करना चाते हैं। Top से मिसक्स को a space देना चाते है। से space और बड़ा देना चाते हैं थोड़ा-सा और ऑर बॉटम से भी स्पेस देना चाहते हैं मेटर बॉटम के था ज़्यादा मेटर हो था राइट से थोड़ा सा सपैस देना चाहते हैं और उखे करों इसके एकौरिंग अब मद रहें के सेठी आपत ऑर है स्पेस और बढ़ जाएगा १। कई नेम दे दिए अब हम क्या करते हैं इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं इस तरह से सेलेक्शन दे दिया हम और यहां देखें सौट एसेंड डिशन करना है हम सौट अप्लाई करना चाहते हैं टेक्स्ट में सौट अप्लाई करना चाहते हैं पैराग्राफ है टेक्स्ट है तो टा ऑन को गना से जोगे अगर हम डिसेंड करना चाहते हैं ऐसे के विआ यान काहिप कर ना चाहते हैं, जिस तरह से मार के साथ हम करना चाहते हैं और यहां से ओके करेंगे तो आप देखेंगे यह देखर है परनेलिक चाहिए इस तरह से लिए है यहां ब्ला है फॉर्मीव लंगाना जिसे अमें कुछ 25 ईधिया यहां पर हमें फार्मीला लगाना है यहां फार्मिला पर यहां पर हम कोई भी number प्रड़ देटें अन्ह था करना चाहते हैं और हम फार्मिल्ला अप्लाई करेंगी जुति आप देखें सम एक अबाल कर आ गया करेंगे और अब को से तो ट्रब कर देगा तो इस तरह से फार्मिला अब इस्तमाल टेबल में कर सकते हैं यह है आपका डिजाइन एंड ले आउट समझ में आया हो यदि कोई प्रॉब्लम रहती है तो आप वीडियो को रिपीट करके देख लेंगे अब हम आ जाते हैं टेबल पर आप जाएंगे जैसे आपने देखा कि यहां से डारेक्ट हम टेबल कर ले रहे यह को हम यहां से सेट कर सकते हैं अभी मैंने एक आप्शन आपको बताया था पीछे फिक्स्ट कॉलम बिट देखें यह आटोमेटिक लगा हुआ है इसके ही नाते आपका जो टेबल होता है उसके रो कॉलम की साइज आटोमेटिक सेट हो जाती है यहां से ओके कर ले यह दे ठता दिया तो आप हर इक option के साथ इसका अस्तमाल कर सकते हैं next हम बहार आते हैं और तीबल कर तरीके से हम देखते हैं हमें जहां है विक हैं बाणि कर लेते हैं फोक काम की है अब तेखे gi present, वहां हम स्कूलम क्रीइट कर लेते हैं of curriculum, स्कूलम की to Use तेबल में कम ज्यादा करके हमने दे दिया अब देखें आपने कॉलम कॉलम डिजाइन कर लिया अब हम रो डिजाइन कर रहे हैं यहां से रो बना रहे हैं रो हम यहां से दे दे रहे हैं और हम एक साइज में हम नहीं कर पा रहे हैं और जैसे जो कंप्यूटर आटो फिक्स कॉ अगर हम यहां चले जाएं, distribute row evenly कर रहें, सारे row distribute हो जाएंगे, distribute column में वेल निकल लेंगे, तो इस तरह से मेरे सारे row column बराबर हो जाएंगे, धी हमने सही से नहीं बनाया हुआ है, तो भी, तो इस तरह से हम table को draw table करके भी create कर सकते हैं, अगला option हम देखते हैं, इस में table में, अ इस तरह से हमने लिख दिया, हम क्या करते हैं, इसको select कर लेते हैं, अभी आप देखेंगे, हम इस text को कैसे table में convert करते हैं, लिखा है, convert text to table, अगर हम basically ऐसे जाएं, और normally हम यहां से ok कर देंगे, तो आपका जो table है, इस तरह से convert हो जाएगा, इस तरह से सारा convert हो जाएगा, कर अगर यहां हूँ, एक तरीका, हम और बताते हैं आपको, कभी-कभी हम table को convert करते हैं, टेक्स को table में, और हमारा यहां paragraph पे लगा हुआ होता है, और हम यहां से ok करते हैं, तो हमारा table कुछ इस तरीके से create, और अभी पीछे मैंने बताया, कि जब हमने यहां से table insert करा, convert किया हम text को table में, आपने देखा कि जितने भी space के बाद words लिखे गए हैं, सब अलग-अलग column में, अलग-अलग cell में आ गए, उसके लिए हमें क्या करना होता है, other पे जाना होता है, और यहां पर हम एक space provide कर देते हैं, यह आपका best तरीका है, space करेंगे, और यहां से ok करेंगे, तो आ text to table कर सकते हैं, अगर option हम देख लेते हैं, अगर हमें table insert करना है, Excel से, चुकि MS Word के बाद हम आपको Excel पढ़ाएंगे, Excel बहुत ही important application है, spreadsheet management यहां से हम बहुत जबरदस्त कर लेते हैं, इसमें बहुत important formula, advanced Excel के formula हैं, जिसको हम आपको deeply बताएंगे, तो यह जो चल रहा है आपका course, step by step चलेगा, ऐसा नहीं कि हम एक shortcut यहां बता देए, Excel का, यह इस तरी से मैं नहीं पढ़ाता, मैं आपको step by step पढ़ा रहा हूं, ऐसे कहीं भी आप जैसे classes attend करते हैं, step by step आपको classes दी जाती हैं, उस तरीके से आप इसमें पढ़ सकते हैं, इसलिए यह चैनल आपके लिए क आप देखें, Excel का एक, आपका seat open होकर के आ गया है, और जो ऊपर के menu's है, और ribbon's कर रहा है, वो सब Excel का आ चुका है, यहां पर हमने लिख दिया, इसे ही, serial number जैसे हमें देना, तो हमने serial number लिख दिया, यहां हम कर देते हैं, name, table format हम दे रहे हैं, यहां हमने दे दिया, जैसे ही subject करके हमने दे दिया, subject 1, और इसे हम यहां से drag कर देते हैं, इसी में हम total भी provide करेंगे, जैसे subject 5 हमने कर दिया, और हम इसको थोड़ा सा drag कर लेते हैं, Excel का area हम और ले लेते हैं, यहां हमने दे दिया, total, हम आसे total दे दिया, serial number हम provide करेंगे, 1 and 2, दिखे, Excel में किवल आपको indicate कर करना उसको बताना है थोड़ा सा कि हमने करना क्या है, हमने 10 कर दिया, यह आपका 10 हो गया, महा लेते हम कोई name दे दिया, हार एक में हम subject number provide कर देते हैं, हम नंबर change करके करना चाहिए, नहीं हम इसे ही drag कर देते हैं, चुकि बहुत ज़्यादा समय ना लगी, अगर आपको एक shortcut होता है, alt equal कर देंगे, total हो जाएगा, यहाँ पर, just total कर लिया, और फिर हम इस plan को पकड़ेंगे, और ऐसे ही drag कर देंगे, complete total आपका हो जाएगा, इस तरह से आप देखेंगे, complete का total आपके सामने, अगर हम बाहर क्लिक कर देते हैं, तो यह table आपके सामने आ जाएगा, अगर हम इस table को थोड़ा सा format करना चाते हैं, जैसे हम इसमें थोड़ी सी style या हम header को ही format करने चाते हैं, तो header को हमने यहाँ से format कर दिया, और text को हमालग format में दे देना चाते हैं, text को हमने कोई दूसरा format दे दिया, इस तरह से हमने table format किया, और हम बाहर क्लिक कर दिया, आप देखे करेंगे गुटिवल अगर आपके पास समय ज्यादा नहीं है और आप से टेबल बनाने को बोला जा रहा है तो डारेक्ट ली आप क्रियेट कर सकते हैं अगि यहांसे डारेक्ट टेबल आपका जिसे कलेंडर फॉर्मेट या को भी फॉर्मेट आप देना चाहते हैं तेकि कलेंडर बनाने किसी का जस्त आपने क्लिक के और करेंडर के शामें अब आपको कुछ नहीं करना बस इसमें एडिट कर लेना है कलेंडर जिस मन्त का क्लेंडर आपको क्रिएट करना है उसको आप एडिट कर लीगे तो इस तरह से हम टेबल को डीपली यूज कर सकते हैं आप देखेंगे अगर इस कूर्स को आप जॉइन करते हैं तो आप कैसी लगी कमेंट के माद्यम से हमें बताएं चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो बीना सब्सक्राइब की आप न जाएं वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक करें सेर करें अपने फ्रेंड्स के पास मिलते हैं नेक्स एक नई वीडियो के साथ तब तक के ल